हेलो गाइस, मैं हूं भुवन भास्कर मिश्रा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel English with Bhaskar sir. और आज मैं उपस्थित हूं अंग्रेज़ी के एक important chapter idioms and phrases के साथ। और आज का ये वीडियो मैं वैसे स्टूडेंट्स को मद्देनज़र तैयार कर रहा हूं जो डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कट थ्रोट कंपटीशन को फेस कर रहे हैं। तो मैं आज के लिए बहुत ही सेलेक्टेड Idioms and phrases को लाया हूं, जिसे जानने के बाद आप आसानी से अपने एग्ज़ाम्स को क्रैक कर सकेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और साथ ही ये चैनल भी आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रूफ होगा। इसलिए इस चैनल को करें सब्सक्राइब और इस वीडियो को करें लाइक और शेयर और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। तो आइए शुरू करते हैं। Idioms and phrases. सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि Idioms किसे कहते हैं और फ्रेज किसे कहते हैं। तो आइए एक सवाल पूछें, what is an idiom? Idiom क्या होता है? और जवाब है, an idiom is a fixed group of words. An idiom is a fixed group of words. शब्दों का एक निश्चित समूह है, निश्चित शब्दों का समूह, विथ ए स्पेशल मीनिंग, जिसका एक खास मीनिंग होता है, which is different from the meaning of the individual words. यानी इडियम एक निश्चित शब्दों का समूह है जिसका एक खास मीनिंग होता है तथा जो अपने इंडिविजुअल वर्ड्स से अलग अर्थ रखता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें, रेन, कैट्स एंड डॉग्स, ये शब्दों का एक समूह है, निश्चित शब्दों का। इसे हम उलट भी नहीं सकते, अर्थात ऐसा नहीं कह सकते कि रेन, डॉग्स एंड कैट्स, नहीं, ये फिक्स्ड ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं और इसका एक स्पेशल मीनिंग है। इंडिविजुअल मीनिंग अगर हम देखें तो इसका मतलब हो जाएगा कुत्ता, बिल्ली और कुत्ता बरसना। तो हमने बताया कि ये इंडिविजुअल वर्ड्स से अलग अर्थ रखते हैं, which is different, जो अलग है from the from the meaning of the individual words. इसका एक खास अर्थ है और वो है मूसलाधार बारिश होना, यानी भारी बारिश होना, काफ़ी जोर की बारिश होना। और देखिए सेंटेंस में example sentence, it is raining cats and dogs, यानी मूसलाधार बारिश हो रही है। अब आइए समझते हैं phrase. What is a phrase? Phrase क्या है? आंसर है अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, यानी शब्दों का एक समूह, a group of words without a finite verb, जिसमें फाइनाइट वर्ब नहीं रहता है। अब फाइनाइट वर्ब के बारे में मैं वर्ब चैप्टर जब पढ़ाऊंगा तो उसमें मैं इस फाइनाइट वर्ब के बारे में विस्तार से चर्चा करूंगा।
तो यहाँ इतना ही समझना काफ़ी है कि शब्दों का एक ऐसा समूह जिसमें फाइनाइट वर्ब नहीं रहता है, without a finite verb, specially one, खास करके वह, that forms a part of a sentence, जो किसी भी वाक्य का एक हिस्सा बनता है, वाक्य का एक छोटा सा हिस्सा, पूरा वाक्य नहीं, यानी शब्दों का एक ऐसा समूह जो बिना फाइनाइट वर्ब का होता है और सब पूरे सेंटेंस का एक छोटा सा हिस्सा बनता है। ओके, एग्जाम्पल के तौर पे देखें, एट होम इन यानी निपुण या पारंगत। एट होम इन का मतलब होता है निपुण या पारंगत। एग्जाम्पल सेंटेंस देखें, she is at home in English, she is at home in English. अब देखिए ये पूरा एक सेंटेंस है और एट होम इन क्या हो रहा है, इस पूरे सेंटेंस का एक छोटा सा हिस्सा है, यानी forms a part of a sentence. वह अंग्रेजी में निपुण या पारंगत है। आइए इस तरीके से अब हम Idioms and Phrases का वन टू थ्री फोर अलग-अलग स्टडी करेंगे। फर्स्ट है at hand. At hand, at hand का मतलब होता है नज़दीक, यानी very close. My examination is at hand, मेरी परीक्षा बहुत ही नज़दीक है। My examination is at hand means my examination is close, मेरी परीक्षा नज़दीक है, मतलब बहुत जल्द होने वाली है। Second, at sixes and sevens, six में ई एस, ई एस लगा हुआ है और सेवन में एस लगा हुआ है। एट सिक्सेस एंड सेवेंस इसका मतलब होता है अस्त व्यस्त, तितर बितर, छितराया हुआ। एग्जाम्पल सेंटेंस देखें, माई बुक्स वेयर, मेरे किताब थे, माई बुक्स वेयर मेरे किताब थे, एट सिक्सेस एंड सेवेंस मतलब अस्त व्यस्त अवस्था में इधर उधर बिखरे पड़े हुए थे, इन द रूम कमरे में, means my books were at sixes and sevens in the room. Third देखें, at a stretch, at a stretch, at a stretch का मतलब होता है विदाउट स्टॉपिंग, बिना रुके लगातार। जैसे I can drink a water, I can drink a bucket of water at a stretch, I can run for three kilometres at a stretch, मतलब मैं लगातार बिना रुके तीन किलोमीटर तक दौड़ सकता हूँ। एट ए स्ट्रेच मीन्स लगातार बिना रुके। आई कैन स्टडी, मैं पढ़ सकता हूँ, थ्री आवर्स तीन घंटे तक, एट ए स्ट्रेच लगातार, मतलब आई कैन स्टडी मैं पढ़ सकता हूँ, थ्री आवर्स तीन घंटे, एट ए स्ट्रेच मैं लगातार तीन घंटे तक पढ़ सकता हूँ।
फोर्थ देखें, black and blue. Black and blue काला और नीला, काला और नीला। अब देखें इस, <clears throat> इसका एक्सप्लेनेशन, सीवियरली या मर्सिलेसली, कठोरता या निर्दयता से ऐसा पीटना कि शरीर पे काले नीले दाग पड़ जाएं। ब्लैक एंड ब्लू का मतलब होता है किसी को इस तरीके से निर्दयतापूर्वक पीटना कि उसके शरीर पे काले या नीले दाग पड़ जाएं। ओके, ब्लैक एंड ब्लू, काले और नीले, जैसे पीटते हैं तो कहते हैं देखिए इसके शरीर पे कैसा काला और नीला दाग पड़ गया है। अब देखें example sentence, the thief was beaten. The thief was beaten यानी चोर को पीटा गया, ब्लैक एंड ब्लू, काफ़ी निर्दयता और कठोरतापूर्वक, यानी चोर को ऐसा पीटा गया कि उसके शरीर पे काले और नीले दाग उभर के आ गए, काले नीले दाग पड़ गए, यानी बहुत ही सीवियरली और मर्सिलेसली उसको पीटा गया। फिफ्थ देखें, black and white. Black and white इसका मतलब होता है इन राइटिंग, यानी लिखकर, लिखित रूप में, यानी कि कोई भी काम, ब्लैक एंड वाइट का मतलब हुआ कोई भी काम लिखित रूप में करना। याद करने के लिए हम ये समझ लें कि लिखित रूप में जब कोई काम होता है तो वो बिल्कुल ही पक्का होता है। Okay, black and white in writing, लिखकर या लिखित रूप में। Give it to me in black and white मतलब मुझे ये चीज़ लिख करके दे दो। गिव इट टू मी, ये मुझे दे दो, इन ब्लैक एंड वाइट मतलब ये चीज़ मुझे लिखित रूप में दो, लिख करके दो, मतलब सिर्फ बोलने से मैं नहीं मानूंगा, मुझे लिखित रूप में ये चीज़ तुमसे चाहिए। Give it to me in black and white. Okay, sixth देखें, छठा, बाई लिप्स एंड बाउंड्स। इसे हम इन लिप्स एंड बाउंड्स भी बोलते हैं और बाई लिप्स एंड बाउंड्स भी बोलते हैं। इसका मतलब होता है वेरी क्विकली, बहुत ही शीघ्रतापूर्वक, यानी दिन दूनी और रात चौगनी, वेरी क्विकली, बहुत जल्दी। एग्जाम्पल के लिए देखें, India is progressing, progressing, Bharat विकास कर रहा है, बाई लिप्स एंड बाउंड्स, दिन दूनी रात चौगनी, यानी भारत दिन दूनी और रात चौगनी प्रोग्रेस कर रहा है। एक सेकेंड एग्जाम्पल सेंटेंस देखें, हर हेल्थ हैज़ इम्प्रूव्ड, यानी उसका स्वास्थ्य, उसके स्वास्थ्य में सुधार आया है। Her health has improved in leaps and bounds, दिन दूनी और रात चौगनी उसके स्वास्थ्य में सुधार आया है, यानी उसके स्वास्थ्य में वेरी क्विकली, बहुत ही शीघ्र सुधार आया है। ओके, तो बाई लिप्स एंड बाउंड्स या इन लिप्स एंड बाउंड्स का मतलब होता है बहुत ही जल्दी, वेरी क्विकली, दिन दुनी और रात चौगनी। तो आइए अब सेवेंथ Idioms and phrase का स्टडी करते हैं। Seventh sentence, break the ice. Break the ice का मतलब होता है बर्फ तोड़ना, लेकिन ये तो इसका लिटरल मीनिंग हो गया। ब्रेक द आइस का मतलब हुआ to speak first after prolonged silence, यानी प्रोलॉन्ग्ड साइलेंस, लंबी चुप्पी, लंबी चुप्पी के बाद पहले पहल बोलकर उसे, उस चुप्पी को तोड़ना। टू स्पीक फर्स्ट, पहले बोलना, आफ्टर प्रोलॉन्ग्ड साइलेंस, लंबी चुप्पी के बाद, यानी लंबी चुप्पी के बाद पहले बोलकर चुप्पी तोड़ना। जैसे किसी कमरे में या किसी हॉल में काफ़ी देर से लंबी चुप्पी बनी हुई है और एक बैग आपने बोलकर उस चुप्पी को तोड़ा। ओके, जैसे इन द मीटिंग, मीटिंग में Rahul broke the ice, Rahul ने चुप्पी तोड़ी। मीटिंग में काफ़ी देर तक चुप्पी बनी रही और Rahul broke the ice, Rahul ने बोलकर उस चुप्पी को तोड़ा। क्या बोल, एंड सजेस्टेड, और उसने एक सजेस्ट किया द प्लान, एक प्लान सजेस्ट किया टू सॉल्व द प्रॉब्लम। यानी in the meeting Rahul broke the ice, Rahul ने चुप्पी तोड़ी and suggested the plan to solve the problem, और एक प्लान सजेस्ट किया प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। Eighth, bolt from the blue. Bolt from the blue, इसका मतलब होता है sudden and unexpected shock. Sudden means अचानक से, यकायक, एंड अनएक्सपेक्टेड का मतलब होता है अप्रत्याशित, जिसकी आ, जिसका आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था। अनएक्सपेक्टेड मीन्स नॉट एक्सपेक्टेड, जिसकी आशा हमने नहीं की थी। शॉक मतलब वैसा शॉक, वैसा झटका प्राप्त होना जिसकी आशा मैंने नहीं की थी, वो अचानक से मुझे ऐसा झटका प्राप्त हुआ। अचानक और अप्रत्याशित झटका या शॉक। जैसे first example sentence, his dismissal, यानी उसका नौकरी से बर्खास्तगी, नौकरी से निकाल दिया जाना, नौकरी से निकाल दिए जाने का news came as a bolt from the blue, यानी उसका नौकरी से निकाल दिया जाना वाला जो संवाद है वो मेरे पास एक झटके के रूप में आया। Second example sentence, the news of his father's death, यानी उसके पिता की मृत्यु। The news of his father's death, उसके पिता, पिता की मृत्यु, केम टू मी, मेरे पास आया, as a bolt from the blue, यानी उसके पिता, पिता के मृत्यु का जो समाचार है वो एक अचानक बिना सोचे समझे झटके के अनुसार है। मैंने सोचा भी नहीं था कि ऐसा न्यूज़ मुझे प्राप्त होगा और अचानक से मैंने ये सुना कि उसके पिताजी की का डेथ हो गया, यानी bolt from the blue. White elephant, सफ़ेद हाथी।
सफ़ेद हाथी। अब ये देखिए इसका मतलब क्या होता है, एन एक्सपेंसिव आइटम, एक महंगा item that is useless and troublesome, जो यूजलेस और ट्रबुलसम है, जो बेकार है और कष्टकर है, वैसा महंगा चीज जो बिल्कुल ही बेकार हो और कष्टकर हो। अब जाने इसके सोर्स के बारे में। सियाम में, सियाम जो कि एक, जो अब थाईलैंड है, वहाँ का एक राजा था और वो करता क्या था कि वैसे लोगों को जिनको वो पसंद नहीं किया करता था उनको गिफ्ट के रूप में सफ़ेद हाथी दे देता था, ताकि वो इसका देख रेख करे और उसका सारा पैसा उसके देख रेख पे खर्च हो जाए। ओके, तो इसे ही बोलते हैं वाइट एलिफेंट। मतलब कहीं मैंने काफ़ी पूंजी निवेश कर दिया और देखा कि उससे निकल के कुछ भी नहीं आया, मतलब ये तो मेरे लिए सफ़ेद हाथी, वाइट एलिफेंट प्रूफ हुआ। ओके, टेंथ देखें, get into hot water. Get into का मतलब होता है प्रवेश कर जाना और हॉट वाटर मीन्स गर्म पानी, यानी अगर आप गर्म पानी में यकायक घुस जाएं तो आपके लिए तो परेशानी का सबब तैयार हो जाएगा, परेशानी में पड़ जाएंगे। तो यही इसका मतलब भी है, गेट इनटू हॉट वाटर का मतलब गेट इनटू ट्रबल, यानी समस्या या परेशानी में पड़ जाना। अब देखिए, he got, he got into hot water, वह परेशानी में पड़ गया, got into hot water by marrying a girl, एक लड़की से शादी करके, ऑफ अनदर कास्ट, दूसरे कास्ट की, यानी वह दूसरे कास्ट की एक लड़की से शादी करके समस्या में पड़ गया, यानी हॉट वाटर में घुस गया। Got into hot water by marrying a girl of another caste. तो आज के लिए इतना ही। आप ये वीडियो अंत तक देखें और ये बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख करके। और अगर आपने अब तक मेरे इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।